आ, दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक न्यूज़ रिपोर्ट लेके टाइम्स ऑफ इंडिया से, जहाँ मैं करने वाला हूँ इसको हिंदी में ट्रांसलेट। तो चलिए सबसे पहले हम इसकी हेडलाइन देख लेते हैं। Two families dream of a better future crushed. क्या मतलब हुआ इसका? टू फैमिलीज ड्रीम मतलब दो परिवारों का सपना, ऑफ अ बेटर फ्यूचर मतलब कि एक अच्छे भविष्य का, क्रश्ड, क्रश्ड का मतलब होता है किसी चीज़ का टूट जाना, किसी चीज़ का कुचल जाना। तो दोस्तों ये इसकी हेडलाइन थी। अब मैं इस आर्टिकल को पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे ध्यान से सुनें ताकि आप इसे अच्छे से समझ सकें। Two families that had come to Delhi to earn a living and to support their families back home suddenly find themselves in a hopeless situation after a truck overturned and crashed into uh, them on Saturday. क्या मतलब हुआ कि दो परिवार, two families that had come to Delhi, दो परिवार जो uh, दिल्ली आए थे, to earn a living, living का मतलब होता है आजीविका, रोजी रोटी, जो दिल्ली आए थे अपनी रोजी रोटी कमाने, to earn a living and to support their families, और अपने परिवारों को सपोर्ट करने, back home, back home, their families back home suddenly find themselves, वो अचानक अपने आप को पाते हैं in a hopeless situation. Hopeless का मतलब होता है निराशाजनक, एक निराशाजनक स्थिति में। After a truck overturn, overturn होता है किसी चीज़ का पलट जाना, जब एक ट्रक पलट गया, and crashed into, into them, crash होता है किसी चीज़ का टकरा जाना, और उनसे क्रैश इनटू देम और उनसे टकरा गया ऑन सैटरडे, सैटरडे को। Ramesh and Sonam both Madhya Pradesh native came to Delhi three months ago to work as labourers. क्या मतलब हुआ? रमेश और Sonam both Madhya Pradesh native, native का मतलब होता है uh, किसी जगह के मूल निवासी, जो कि मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं। केम टू दिल्ली, वो uh, दिल्ली आए थ्री मंथ्स अगो, तीन महीने पहले, टू वर्क एज लेबर, मतलब एज लेबरर्स मतलब कि मजदूरों की तरह काम करने के लिए। फ्रेंड मोती सैंड, जो फ्रेंड हैं, दोस्त हैं मोती, उन्होंने कहा their three children all minors live in Tikamgarh in Madhya Pradesh. क्या मतलब हुआ? There three children, उनके तीन बच्चे, ऑल माइनर्स, माइनर्स का मतलब होता है जिसकी आयु अट्ठारह से कम हो, तीनों माइनर्स हैं मतलब अट्ठारह से कम है। लिव इन टीकमगढ़, वो टीकमगढ़ में रहते हैं, टीकमगढ़ इन मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ में, विद their grand parents मतलब अपने दादा दादी के साथ। आगे देखिए, The couple earned rupees one thousand a day working on a road construction sites as labours. क्या मतलब हुआ, जो ये दंपत्ति था अर्नड, वो एक हज़ार रुपये रोज कमाते थे a day working on a road construction site, मतलब जो रोड कंस्ट्रक्शन साइट होती हैं वहाँ पर एज ए लेबर मतलब मजदूर के रूप में काम कर कर। They send a portion of their earning, portion होता है कुछ हिस्सा, और वो अपनी अर्निंग का मतलब अपनी कमाई का कुछ हिस्सा घर भेजते थे। Send a portion of their earnings back home, घर भेजते थे फॉर their children's education, मतलब अपने बच्चों की शिक्षा के लिए, पढ़ाई लिखाई के लिए। And their parents living expenses, और अपने माता पिता के लिविंग एक्सपेंसेस का मतलब होता है uh, जीवन चलाने के जो खर्चे होते हैं कहते हैं लिविंग एक्सपेंसेस, और उनके खर्चे चलाने के लिए। आगे देखिए, Ramesh Ramesh brother Parmanand said the three kids were waiting for their parents to come home and buy them clothes and gift for Holi. क्या मतलब हुआ, रमेश ब्रदर जो रमेश के भाई हैं जिनका नाम है परमानंद सैड, उन्होंने कहा द थ्री किड्स जो तीन बच्चे हैं वर वेटिंग, वो इंतज़ार कर रहे थे फॉर their parents अपने माता पिता का, टू कम आने का, टू कम होम अपने घर आने मतलब घर आने का, एंड बाय देम क्लॉथ्स, और उनको uh, क्यों इंतज़ार कर रहे थे, एंड बाय देम क्लॉथ्स ताकि वो उन्हें कपड़े दिलाएं, buy them clothes and gift, और गिफ्ट उपहार वगैरह फॉर होली, होली के लिए। In Tikamgarh my brother and his wife did farm work. क्या मतलब हुआ कि टीकमगढ़ में जो मेरे my brother मेरे भाई और एंड his wife उनकी पत्नी did farm work, वो फार्म वर्क मतलब खेती किसानी का काम किया करते थे। बट लेकिन there was not much to do, लेकिन वहाँ ज़्यादा कुछ करने के लिए नहीं था। And they could not earn much, और वो ज़्यादा नहीं कमा सकते थे। सो एवरी थ्री और four months they travel to Delhi. क्या मतलब हुआ, तो वो हर तीन और चार महीने में दिल्ली ट्रैवल करते थे, दिल्ली की यात्रा करते थे। टू वर्क, काम करने के लिए as construction labour. Construction labour का मतलब होता है जो लोग कंस्ट्रक्शन साइट्स पे काम करते हैं उन्हें कहते हैं construction labour. Construction labour. Said Parmanand, Parmanand ने कहा, Rajkumari will never forget, never का मतलब होता है कभी नहीं। राजकुमारी will never forget, राजकुमारी कभी नहीं भूलेगी। फॉरगेट होता है भूलना। द हॉरिफिक सीन, हॉरिफिक मतलब होता है आ, कोई डरावनी या फिर कह सकते हैं आ, भयंकर डरावनी चीज़। That horrific scene, वो भयंकर सीन, डरावना सीन ऑफ हर हस्बैंड, अपने पति का, हरि ओम एलियस किल्लू, मतलब जिनका नाम है हरि ओम, एलियस मतलब उर्फ Killu, dying on the road, right, dying on the मतलब रोड पर मरते हुए। I was walking to a rickshaw, मैं एक, एक I was walking to a rickshaw, मैं एक रिक्शे की तरफ जा रही थी। To collect the tiles, tiles लेने के लिए, कलेक्ट करने के लिए, फॉर the road, road के लिए, and on and On hearing a loud noise, hear का मतलब होता है सुनना, and hearing a loud noise मतलब एक uh, जोर की शोर सुन सुनकर, टर्न पलटी, अराउंड, टर्न अराउंड मतलब पीछे पलटी, to see my husband and son being crushed, दे ये देखने के लिए कि my husband uh, मतलब मेरे पति, एंड सन और बेटा, being crushed by the truck, मतलब बीइंग क्रश्ड मतलब कुचले जा रहे हैं बाय the truck, truck के द्वारा। My eight year old daughter Akanksha was also trapped in, trap का मतलब है फंसना, जो मेरी आठ साल की बेटी है, my eight year old daughter Akanksha was also trapped in, वो भी उसमें फंस गई, इन the mud मतलब कि कीचड़ में, बट she escaped, लेकिन वो बच गई, she escaped death, लेकिन वो मौत से बच गई। I could also have died, मेरी भी मृत्यु हो सकती थी, because the incident took place just a few metres from where I was, from where I was, क्योंकि जहाँ घटना हुई a few metres from where, वो कहाँ हुई, फ्रॉम uh, कुछ ही uh, मीटर दूर, फ्रॉम वेयर I was, जहाँ पर मैं थी। सेड कुमारी, कुमारी ने कहा। Killu and Kumari supported a family of five, जो किल्लू थे और कुमारी वो सपोर्ट किया करते थे फैमिली ऑफ फाइव मतलब uh, पाँच लोग, पाँच लोगों के परिवार को, इंक्लूडिंग टू चिल्ड्रन, दो बच्चों को मिलाकर, एंड एन एल्डरली फादर, और एक एल्डरली मतलब एक वृद्ध पिता। दे वर प्लानिंग, प्लान का अंदर मतलब होता है योजना बनाना। They were planning to return home, वो योजना बना रहे थे टू रिटर्न होम, घर लौटने की, टू झांसी, झांसी को, फॉर होली, होली के लिए, having visited their home town in January. Having visit मतलब कि having visited their home town मतलब अपने होम टाउन को विजिट करने के बाद, हैविंग विजिटेड इन जनवरी, जनवरी में, फॉर मकर संक्रांति, मकर संक्रांति के लिए, and to celebrate a family function, और इस फैमिली फंक्शन को सेलिब्रेट करने के लिए। They had return to Delhi, वो दिल्ली लौट, लौटे थे अराउंड टेन डेज अगो, करीब दस दिन पहले। I don't know, मैं नहीं जानता या जानती, how to look after my daughter, look after का मतलब होता है देखभाल करना। I don't know, मैं नहीं जानती, how to look after my daughter, मैं अपनी बेटी की कैसे देखभाल करूं, एंड फादर, एंड और पिता की, विदाउट my husband, मतलब अपने पति के बिना। सॉब्ड, सॉब का मतलब होता है uh, रोना। Sobbed Kumar, sobbed Kumar. Bimlesh a relative of Killu mournfully said, जो बिमलेश हैं रिलेटिव एक, जो एक रिश्तेदार हैं ऑफ किल्लू, किल्लू के, मॉर्नफुली, मॉर्नफुली एडवर्ब है जिसका मतलब होता है अफसोस जताते हुए, अफसोस जताते हुए सेड कहा that the forty year old Killu toiled, देखिए टॉयल का मतलब होता है कठिन परिश्रम करना, और ये सेकंड फॉर्म है। जो चालीस वर्षीय किल्लू थे वो कठिन परिश्रम क्या करते थे, टॉयल्ड हार्ड, टॉयल्ड मतलब कठिन परिश्रम क्या करते थे, to be able to give, दे पाने के लिए, his children a better life, अपने बच्चों को एक अच्छा जीवन दे पाने के लिए, then he had, जो उनका था। आगे देखिए, ही वांटेड टू इंश्योर, वो इस चीज़ को सुनिश्चित करना चाहते थे, They got a good education वो इस चीज़ की सुनिश्चित करना चाहते थे दे मतलब उनको they got a good education अच्छी एजुकेशन मिले। एंड अ ब्राइट फ्यूचर एक और एक सुनहरा या उज्जवल भविष्य। And a bright future said Bimlesh Bimlesh ने कहा। तो दोस्तों, ये एक छोटा सा न्यूज़ आर्टिकल था जो मैंने आपके सामने ट्रांसलेट किया है। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, have a nice day and bye.